नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका लेकर आई है Anandam Class 8 की बुक का चैप्टर 12। जी हाँ, क्लास 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 12 प्रस्तुत करने जा रही है आपकी अध्यापिका, जिसका नाम है शठे शाठ्यम् समाचरेत्, यानी कि जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट। किसी बच्चे ने कार्यपत्रिका 1 की डिमांड की थी, तो बच्चों आने वाले दिनों में पहले चैप्टर 13 के बाद मैं कार्यपत्रिका 4 अपलोड करूंगी, उसके बाद कार्यपत्रिका 1 भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, चलिए फटाफट से लेसन शुरू करती हूँ। सुंदर वनस्य विशाले जलाशय बहवः जलचरा वसंती स्म। सुंदर वनस्य यानी कि सुंदर वन के, विशाले मतलब विशाल, जलाशय मतलब जलाशय में, बहवः मतलब बहुत सारे, जलचरा मतलब जलचर, वसंती स्म रहते थे। सुंदर वन के विशाल जलाशय में बहुत से जलचर रहते थे। तत्र वहाँ, एक धूत्रे बकै आसीत, वहाँ एक मूर्ख बगुला भी था। बकै कौन होता है? बगुला। वहाँ एक मूर्ख बगुला भी था। स वृद्ध आसीत, वह वृद्ध था। अतः इसलिए मत्स्यानाम मछलियों को वधे मारने में असमर्थ है अभवत, असमर्थ था। स भोजनाय वह भोजन के लिए एकम उपायम अचिंत्यत, यहाँ पर वह की जगह उसने आ जाएगा, उसने भोजन का एक उपाय सोचा। क्या सोचा? स जलाशयस्य तटे रोदनम अकरोत्, वह जलाशय के तट पर क्या करने लगा? रोने लगा। कैसे? वह तालाब के तट पर रोने लगा। तदा तब, तत्र वहां, एक कुलीरक आगच्छत, एक केकड़ा आया, अवदत च और बोला, मातुल मामा किमर्थम दुखी प्रतीयते, दुखी क्यों लग रहे हो? मत्स्यांच न खादसी, मछलियां भी नहीं खा रहे हो। बकै अवदत, बगुला बोला, बो कुलीरक हे केकड़े, बगुले ने केकड़े से कहा कि हे केकड़े या हे केकड़ा, एका चिंता, एक चिंता माम पीड़यति मुझे सता रही है, यत कि एषः सरोवर शुष्क भविष्यति, कि ये सरोवर सूख जाएगा, सर्वेषाम सभी मत्स्यानाम नाशः भविष्यति, मछलियां नष्ट हो जाएंगी। बगुला क्या बोला, फिर से सुन लीजिए। बगुला बोला, हे केकड़ा, एक चिंता मुझे सता रही है कि ये सरोवर सूख जाएगा, सभी मछलियां नष्ट हो जाएंगी।
तेषां नाशम चिंतित्वा, उनका नाश सोचकर, अहम दुखिता अस्मि, मैं दुखी हूँ। मातुल मामा, अस्ति कश्चित उपाय, कोई उपाय है? कुलीरक केकड़े ने पृच्छति पूछा। आम हाँ, वयम इमं सरोवरम त्यक्त्वा, हम इस सरोवर को छोड़कर अन्यत्र गच्छेम, कहीं और जाएंगे। बकै वदति, बगुला बोलता है कि हाँ हम इस सरोवर को छोड़ के कहीं और जाएंगे। नेक्स्ट पैराग्राफ, मातुल वयम जलचरा स्थलेन कथम गमिष्यामः बकै वदति। अब मातुल यानी कि मामा क्या बोला? वयम जलचरा, हम जलचर, मातुल हम जलचर, वयम जलचरा स्थलेन कथम गमिष्यामः, धरती से कैसे जाएंगे। स्थलेन मतलब धरती से, कथम मतलब कैसे जाएंगे। बकै वदति बगुला बोला, मामा हम जलचर धरती से कैसे जाएंगे। बो मत्स्या, अरे मछलियों, अलम चिंत्या, चिंता मत करो। अहम युष्मान स्वपृष्ठे तत्र नेष्यामि, मैं तुम सबको, युष्मान होता है तुम सबको, अहम मतलब मैं तुम सबको, स्व स्व मतलब अपनी, पृष्ठे मतलब पीठ पर, मैं तुम सबको अपनी पीठ पर, वहां, तत्र मतलब वहां, नेष्यामि मतलब ले जाऊंगा। बो मत, ओ सॉरी मातुल, तो पूरा जो हो गया इस वाक्य का क्या हो गया? मातुल वयम जलचरा की मामा हम जलचर धरती से कैसे जाएंगे, बगुला बोला। तो अरे मछलियों चिंता मत करो, मैं तुम सबको अपनी पीठ पर वहां ले जाऊंगा। नेक्स्ट, मातुल शीघ्रम कुरु, मामा जल्दी करो, अस्मान तत्र नयो, हमें वहां ले चलो। मत्स्या अवदन, मछलियां बोली। तदा तब, बकै बगुला, मत्स्यान पृष्ठे अन्यथ, मछलियों को पीठ पर ले गया। सैतान शिलायाम अक्षिपत, उसने उन्हें पत्थर पर फेंका। अक्षिपत होता है फेंका, उसने उन्हें पत्थर पर फेंका। ठीक है। चंचवा च खंडम खंडम कृत्वा अखादत, और चोंच से टुकड़े टुकड़े करके खा लिया। चंचवा क्या होती है? चोंच, चोंच से खंडम खंडम टुकड़े टुकड़े, कृत्वा करके, अखादत खा लिया। तब बगुला मछलियों को पीठ पर ले गया, उसने उन्हें पत्थर पर फेंका और चोंच से टुकड़े टुकड़े करके खा लिया। तान खादित्वा, उनको खाकर पुनः फिर जलाशयम अगच्छत, जलाशय गया। आगच्छ अधुना क्या गंतुम इच्छति, आओ अब कौन जाना चाहता है। अधुना मतलब अब, क्या मतलब कौन, गंतु मतलब जाना, इच्छति मतलब चाहता है, अब कौन जाना चाहता है। मातुल मामा, पूर्वम मां नेय, पूर्वम मतलब पहले, माम मतलब मुझे, नेय मतलब ले चलो, मामा पहले मुझे ले चलो, पूर्वम मान नेय मुझे ले चलो, पहले मुझे ले चलो बस। चिंता मा कुरु, चिंता मत करो, क्रमेण सर्वान् नेष्यामि, क्रम से सबको ले जाऊंगा, ऑर्डर से कहता सबको ले जाऊंगा बारी बारी। तदा कुलीर क्या वदत, तब केकड़े ने कहा, मातुल मामा, अद्य मामेव नवीनम जलाशयम नेय, आज मुझे नए जलाशय ले चलो। अद्य मतलब आज, माम मतलब मुझे, एव मतलब ही, नवीना मतलब नए, जलाशयम नए जलाशय ले चलो, मामा आज मुझे ही नए जलाशय ले चलो। तवया सह तुम्हारे साथ, प्रथम वार्तालाप है पहले बातचीत, तू मतलब तो, मम मतलब मेरी, एव मतलब ही, अभवत मतलब हुई। कहता है मामा आज मुझे नए जलाशय ले चलो, तुम्हारे साथ पहले तो मेरी बातचीत हुई थी। बो कुलीरक, अरे केकड़े, आगच्छ आओ, अद्य त्वमेव नेष्यामि, आज आओ, सॉरी, बो कुलीरक अरे केकड़े, आगच्छ आओ, अद्य त्वमेव आज तुम्हें ही, नेष्यामि ले चलता हूँ, मम पृष्ठे आगच्छ मेरे पीछे आओ। कुलीरकै बकस्य पृष्ठे उपाविच्छत, केकड़ा, बकस्य मतलब बगुले के, पृष्ठे मतलब पीछे, उपाविच्छत मतलब बैठ गया। जो बगुला है, सॉरी जो केकड़ा है वो बगुले के पीछे बैठ गया। समीपे एव शिलाखंडे स कुलीरकै मत्स्या नाम अस्थि संचयम अपश्यत। समीपे मतलब पास ही, एव मतलब ही, पास ही, शिलाखंडे मतलब पत्थर पर, स कुलीरकै उस केकड़े ने, मत्स्या नाम मछलियों की, अस्थि संचयम हड्डियां, अस्थि संचयम क्या होता है इकट्ठी, अपश्यत मतलब देखी। तो कहता है पास ही पत्थर पर उस केकड़े ने मछलियों की हड्डियां इकट्ठी देखी। तत् दृष्ट्वा उन्हें देखकर स चिंतिता भवत, वह चिंतित हो गया, परेशान हो गया। मातुल जलाशय कदा आगमिष्यति, मामा आ जलाशय कब आएगा, जलाशय कदा मतलब कब, आगमिष्यति आएगा। अरे कुलीरक अरे केकड़े, जलाशय नागमिष्यति। ओहो देखो क्या करा उसने, अरे केकड़े जलाशय नहीं आएगा। एष तु मम आहारो उपाय अस्ति, ये तो मेरे भोजन का उपाय, आहार उपाय, आहार मतलब भोजन, ये तो मेरे आहार का उपाय है, भोजन का उपाय है। अद्य कुलीरकस्य मांसम खादिष्यामि, आज केकड़े का मांस खाऊंगा। मातुल मामा, अद्य तु अहमेव त्वाम खादिष्यामि, आज तो मैं ही तुम्हें खाऊंगा। लो केकड़े ने कहा आज तो मैं ही तुम्हें खाऊंगा। कुलीर का केकड़े ने तस्य ग्रीवाम, ग्रीवाम क्या होती है गर्दन, स्वमुखेन मतलब अपने मुख में, छिन्नाम भिन्नाम मतलब छिन्न भिन्न, च अकरोत मतलब कर दी। केकड़े ने उसकी गर्दन अपने मुख में छिन्न भिन्न कर दी।
फिर पुनः जलाशयम अगत्य सर्वाम कथाम अश्राव्यत। पुनः मतलब दोबारा, जलाशय मतलब सरोवर पर आकर, सर्वाम कथाम मतलब सारी कथा, अश्राव्यत मतलब सुनाई। पहले क्या किया केकड़े ने, उसकी गर्दन अपने मुख में छिन भिन कर दी, फिर सरोवर आकर सारी कथा सुनाई। कुलीरक केकड़े, धन्य असि त्वम, तुम धन्य हो। तस्य शठस्य, उस शठस्य मतलब ठग का, नाशम कृत्वा नाश करके, अस्मान अरक्षा हमें बचाया है। उस ठग का नाश करके हमें बचाया है। किसने? तुमने। इदम तु सत्यमेव उक्तम, ये तो सच ही कहा गया है। शठे शाठ्यम समाचारे, ठग के साथ ठग का ही व्यवहार करना चाहिए। तो ये पंचतंत्र की कहानियों में से एक कहानी ली गई है। ये थी हमारी कहानी शठे शाठ्यम समाचारे, यानी कि जैसे को तैसा। मिल गया ना, जैसे को तैसा, जैसा उसने किया वैसा ही उसके साथ बिहेवियर व्यवहार हो गया। आगे आपको शब्द दे दिए गए हैं। एक पदेन उत्तर, यानी कि एक पद में उत्तर देना है, एक शब्द में उत्तर देना है। जलचर कहाँ रहते थे? जलाशय में, सरोवर में रहते थे, है ना। और बगुला किसे खाता था? मछलियों को। मत्स्यान किसने मछलियों, कौन था जो मछलियों के वध में असमर्थ हुआ? बकै, बगुला। बकै मछलियों को कहाँ ले जाता था? कहीं दूर ले जाता था ना, अन्यत्र। अब आपको कंप्लीट सेंटेंस में आंसर देना है। कुलीर कै बकै किम अपृच्छत, कहता कुलीर कै यानी कि केकड़े ने, क्रैब ने बगुले से क्या पूछा? तो क्या पूछा था उसने कि मातुल अस्ति कश्चित उपाय, इसका क्या उपाय है, है ना। बकस्य किम उत्तरम अस्ति, बक का उत्तर क्या था, बगुले का उत्तर क्या था? आम वयम इमं सरोवरम त्यक्त्वा अन्यत्र गच्छेम, कि हाँ हम इस सरोवर को छोड़कर कहीं और जाएंगे। बकै मत्स्यान कथम खादति स्म, कहता कि जो बगुला था मछलियों को कैसे खाता था, कैसे खाता था उसको पत्थर पे फेंकता था, उनकी चोंच को तोड़ फोड़ देता था और फिर खा लेता था, है ना। वो आंसर आपको दे दिया गया। चलिए आगे, निम्न शब्दों का पद परिचय देना है बच्चों। सबसे पहले मूल शब्द बताएंगे। ये ना मूल शब्द के नीचे आपको वर्ड लिखे दिए हैं, ये मूल शब्द नहीं है। मूल शब्द वो हैं जो मैंने ब्लू पेन से आपको लिख कर दिए हैं। मूल शब्द बता, मेन वर्ड क्या निकला पृष्ठे में से, पृष्ठ वर्ड है आपका, पेज जो होता है वो मूल शब्द है। लिंग उसका नपुंसक लिंग है, विभक्ति है सप्तमी और वचन हो गया एक वचन। जब आप राम की विभक्ति याद करते हो तो रामे वर्ड लिखते हो, तो आपको याद है रामे वर्ड सप्तमी विभक्ति एक वचन में आता है। उसी तरह पृष्ठे भी नपुंसक लिंग, सप्तमी विभक्ति, एक वचन। शिलायाम, शिला मूल शब्द है, आ की मात्रा पीछे लगी है, स्त्रीलिंग है, विभक्ति कौन सी है सप्तमी और एक वचन है। सर्वेशाम, सर्व पुल्लिंग भी है, नपुंसक लिंग भी है, तो पुल्लिंग मैंने लिख दिया आपको, नपुंसक लिंग भी लिख सकते हैं। षष्ठी विभक्ति है, बहुवचन है। मत्स्यान, ओहो यहाँ पर तो मैं मिस कर गई, तो मत्स्य जो है वो मछलियां हैं, यानी कि स्त्रीलिंग है ये, तो आप यहाँ पर स्त्रीलिंग नोट डाउन कर लीजिए, स्त्रीलिंग है, द्वितीया विभक्ति है और बहुवचन है, ठीक है।
आगे आ जाइए नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट पेज पर हमने दे दिया है आपको चंचवा, यानी कि चोंच की बात की गई है, तो आपको पता ही है चंचवा में मूल शब्द चंचू है, स्त्रीलिंग है, तृतीया विभक्ति है ये और एक वचन है। ग्रीवाम यानी कि ग्रीवा मूल शब्द गर्दन, स्त्रीलिंग का शब्द है, द्वितीय है, एक वचन है, द्वितीय विभक्ति एक वचन का शब्द है। मूल शब्द आपको लिखकर दे दिए हैं ब्लू पेन से, ठीक है। आगे फोर्थ क्वेश्चन में आपको प्रत्यय अलग करनी है और रूट अलग करनी है, सफिक्स अलग करना है, यानी कि चिंतित्वा, चिंत प्रकृति, प्रकृति मतलब रूट अलग हो गई, चिंत हो गया, और प्रत्यय कौन सा, कत्वा। दृष्टवा में दृश्य हो गई आपका, अलग हो गया रूट, और कत्वा प्रत्यय है। कृत्वा में क्री धातु अलग होगी, कत्वा प्रत्यय अलग हो गया। त्यक्तवा मतलब छोड़ना किसी चीज को, त्यज और कत्वा। गंतुम में गम प्लस तुमुन हो गया। अगत्य में आ प्लस गम धातु प्लस लेप प्रत्यय, क्योंकि पीछे क्या लगा हुआ है, य लगा हुआ है, तो लेप प्रत्यय होता है। खादित्वा कत्वा प्रत्यय, ये खाद धातु है। नम में नम धातु तुमुन प्रत्यय लगा है, नम प्लस तुमुन, ठीक है। आगे रेखांकित पदों से आपको प्रश्न निर्माण करना है, फ्रेम the questions. त्वम मत्स्यान न खादसी, तुम मछलियों को नहीं खाते हो, यानी कि तुम किसे नहीं खाते हो, त्वम कान न खादसी। बकै जो बगुला है वो मछलियों को पीठ पर ले गया, तो बक जो था यानी कि कौन मछलियों को पीठ पर ले गया, कौन की जगह कान आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। कुलीरका, कुलीरका की जगह क्या आ जाएगा, कौन मछलियों के अस्थियों को इकट्ठा, किसने देखा था मछलियों की अस्थियों को इकट्ठा, किसने देखा था, केकड़े ने देखा था ना, तो क्या कुलीरका की जगह क्या आ जाएगा, क्या। अद्य कुलीरकस्य मांसम खादिष्यामि, कहता आज केकड़े का मांस खाऊंगा, तो आज किसका मांस खाऊंगा, कस्य, ठीक है। वह उनको पत्थर पर फेंकता था, तो वह उनको कहाँ फेंका उसने, उनको कुत्र, जगह का नाम है ना, किसी जगह के लिए, तो प्लेस के लिए कुत्र आएगा, कुत्र तत्र ये सब यूज होते हैं वर्ड प्रश्न निर्माण में। तो सैतान कुत्र अशिपत, उसने उनको कहाँ फेंका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट करती हूँ। क्वेश्चन नंबर 6 है आपका कृत्वा प्रत्यय युक्त वाक्यों को जोड़कर पुनः लिखें। आपको क्या करना है बच्चों, रीराइट करते समय दोनों वाक्यों को एक वाक्य कर देना है। जैसे पहला वाक्य है बकाय मत्स्यानाम वदम करोति तान खादती, बगुला मछलियों का वध करता था उनको खाता था। आप क्या करोगे, बगुला मछलियों का वध करके उनको खाता था। अब करके की क्या कर देनी है, बकाय मत्स्यानाम वदम कृत्वा, करते की, करके की क्या आ जाएगी, कृत्वा खादती, करके खाता था। बस बगुला मछलियों का वध करके खाता था। उसी तरह स मत्स्यान खादती, वह मछलियों को खाता है, स जलाशयम गच्छति, वह जलाशय जाता है। आप क्या करोगे, स मत्स्यान खादित्वा, वह मछलियों को खाकर जलाशयम गच्छति, जलाशय जाता है, ठीक है, सरोवर पर जाता है। बकै तान पृष्ठे नियति, बक मतलब बगुला, उनको पीठ पर लाता है, वह उनको मारता है। आपको क्या करना है, बकै तान पृष्ठे नीतवा मारयति, बगुला उनको पीठ पर लाकर मारता है, ठीक है।
बार बार आपको संज्ञा सर्वनाम यूज नहीं करने हैं। बकै चंचवा मत्स्यान खंडम खंडम करोति सैतान भक्ष्यति। बगुला चोंच से मछलियों को खंड खंड करता है, टुकड़े टुकड़े करता है, वह उनको खाता है। आप क्या करोगे? बकै चंचवा मत्स्यान खंडम खंडम कृत्वा भक्ष्यति। बकै कुलीरकम पश्यति स चिंतितः भवत्। बगुला केकड़े को देखता है, वह चिंतित होता है। तो बगुले ने जो था केकड़े को देखा। बकै कुलीरकम दृष्ट्वा चिंतितः अभवत्। बगुला केकड़े को देखकर चिंतित हुआ। ठीक है, वर्णों को जोड़कर शब्द निर्माण करना है आपको। व प्लस ऋषि की मात्रा लगी है, यानी कि री की मात्रा नीचे आ जाएगी व के पैर में, व के पैर में री, the the a, the लग जाएगा हलंत के साथ क्योंकि वो पूरा है, और ध प्लस अ, ध के साथ विसर्ग लग जाएगी, वृद्ध है। आगे है खंडम, then चिंत्या, क्योंकि कोई भी पूरा अक्षर लिखना होता है तो हम क्या करते हैं उसको न जैसे आधा दिया हुआ है चिंत्या में, है ना, तो हम क्या करते हैं उसको पूरा करने के लिए न पूरा लिखकर उसके नीचे हलंत लगा देते हैं, जैसे कि क्वेश्चन में दिया है। तो जब आंसर लिखेंगे तो आधा न बना देंगे, चिंत्या। आगे है शीघ्रम, आगे है पृष्ठेन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि वृद्ध बकै किम कुकार्यम करोति स्म। आपको पता चल ही गया होगा कि बूढ़ा बगुला क्या बुरा कार्य करता था। ये आपके लिए क्वेश्चन है, अब आप आंसर कीजिएगा मेरे को कमेंट बॉक्स में कि क्या बुरा कार्य करता था वो। सर्वे कुलीरकम धन्यम किमर्थम मनवते, सभी ने केकड़े को धन्य कैसे माना? अब आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में मुझे, आपका आंसर सही होगा तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दूंगी। आगे क्रियाकलाप है आपका, यानी कि आपकी एक्टिविटी है। चित्र को देखकर पाठ के अतिरिक्त 5 वाक्य संस्कृत में लिखने हैं। तो 5 वाक्य संस्कृत में आपको इजी इजी मैंने लिखकर प्रोवाइड करवा दिए हैं। एतत् तड़ागस्य चित्रम अस्ति, ये तड़ाग का चित्र है। तत्र अनेकानि कमलानि विकसन्ति, वहां अनेक कमल खिलते हैं। तड़ागस्य तालाब के, जले मतलब जल में, मीना अपि तरंती मछलियां भी तैरती हैं। तत्र एक बकी अपि अस्ति, वहां एक बगुला भी है। तड़ागस्य तीरे अनेके वृक्षा अपि सन्ति, तड़ाग मतलब तालाब के किनारे पर अनेक वृक्ष भी हैं। तो ये हो गया पंचतंत्र की कहानियों में से एक कहानी थी शठे शाठ्यम समाचारे, जो मैंने आपको वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपको एक्सरसाइज सॉल्व करके दे दी है। जो क्वेश्चन आपसे मैंने पूछे हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। नेक्स्ट है 13 चैप्टर सुक्तियां, यानी कि आगे सुक्तियां समझाई जाएंगी आपको, और साथ ही कार्यपत्रिका 4 अगली वीडियो में आपको दे दी जाएगी। पहले 13 चैप्टर अपलोड होगा, उसके बाद कार्यपत्रिका 4, उसके बाद कार्यपत्रिका 1 अपलोड करेंगे। ठीक है, आने वाले दिनों में आपको ये चैप्टर्स जल्दी मिल जाएंगे बच्चों। इसके अलावा अब चैप्टर 13 से पहले हिंदी की वीडियो डलेगी शत्रु प्रदेश में। अगर आपके स्कूल में बुक लगी हुई है जिसका मैंने शायद चैप्टर डाला था, नई आशाएं बुक है आपकी पीपी पब्लिकेशन की। अगर आप उसी स्कूल के बच्चे हैं तो सबसे पहले शत्रु प्रदेश में चैप्टर मिलेगा आपको, उसके बाद मिलेगा चैप्टर 13 सुक्त्य। ठीक है बच्चों, जल्दी मिलती हूँ आपको आपकी नई वीडियो के साथ। आज मैंने अपने चैनल पर, आज नहीं कल एक दिन पहले मैंने वीडियो डाली थी पंजाबी की। आप सब बच्चों को कैसी लगी पंजाबी अल्फ़ाबेट सीखने को, अच्छे लगे या नहीं लगे, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर वीडियो के नीचे बताइएगा। ठीक है, जो पंजाबी वाली वीडियो है उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत मेहनत करी है मैंने आप सबके लिए ताकि हमारे बच्चे पंजाबी लैंग्वेज भी सीखें। ठीक है बच्चों, जल्दी मिलती हूँ आपको आपकी नई वीडियो के साथ शत्रु प्रदेश में। Till then good bye.